बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए Eid special recipe जो कि है देगी Pulao की। तो आज हम बनाएंगे bagair yakhni ka mutton Degi Pulao। बहुत ही मज़ेदार ये बनता है, बनाना इसको बहुत ही आसान है। कुछ अहम टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ आप रेसिपी को बना पाएंगे बिल्कुल खिला खिला परफेक्ट Pulao. तो वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को। mutton Degi Pulao बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक किलो बकरे का गोश्त ले लिया है, हड्डी समेत मिला जुला। अब इसके अंदर हम डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। तो टू टेबल स्पून के करीब भर के हम डालेंगे लहसुन का पेस्ट और वन टेबल स्पून हम इसके अंदर डालेंगे अदरक का पेस्ट। तो इस Pulao के अंदर आप थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में लहसुन अदरक का डालेंगे तो सौंधा बनेगा Pulao. अब इसमें हम वन टेबल स्पून डालेंगे पिसी हुई हरी मिर्चों का पेस्ट। अब इसमें शामिल कर देंगे हम दही जो कि जाएगा हाफ कप। अब इस स्टेज पे हम डाल देंगे इसमें कुछ स्पाइसेस। तो नमक जाएगा इसमें हस्बे ज़रूरत। अब इसमें शामिल कर देंगे हम पिसी हुई सौंफ जो कि जाएगी वन टीस्पून। काली मिर्च का पाउडर इसमें शामिल कर देंगे हम हाफ़ टी स्पून। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ इसमें कुटी हुई लाल मिर्च जो कि थोड़ी सी मैं शामिल करूँगी, तकरीबन हाफ़ टी स्पून के करीब ये मैंने शामिल कर दी है। इसमें अगला इंग्रेडिएंट हम डालेंगे धनिया पाउडर जो कि जाएगा वन टीस्पून। साथ ही इसके अंदर शामिल कर देंगे बे लीव्स जो कि डालेंगे हम तकरीबन दो से तीन अदद। तो ये छोटे वाले बे लीव्स हैं तो तीन अदद मैंने शामिल किए हैं। एक अदद बादियान का फूल डालेंगे हम इसके अंदर। हाफ़ टी स्पून मैंने साबुत काली मिर्च ले ली है। चार से पाँच अदद मैंने लौंग ली है। सफ़ेद ज़ीरा लिया है मैंने वन टीस्पून। काला ज़ीरा लिया है मैंने हाफ़ टी स्पून। अब इसमें हम डालेंगे जायफल और जावित्री का पाउडर जो कि जाएगा वन फोर टी स्पून। अब इसके अंदर हम डालेंगे एक पूरा नींबू का रस निचोड़ के। और इन तमाम चीज़ों को डालने के बाद हम बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और उसको मैरिनेट कर लेंगे तकरीबन आधे घंटे के लिए। तो अगर आपके पास टाइम हो तो दो से तीन घंटे भी इसको रख सकते हैं। मैं यहाँ पे इसको तकरीबन आधे घंटे के लिए मैरिनेट करके रख रही हूँ अच्छे रिजल्ट के लिए। अच्छा जी, अगर आपके पास टाइम ना हो तो इसको राइट अवे भी आप लोग बना सकते हैं। तो मैंने इसको कर दिया है कवर। थर्टी मिनट्स के बाद हम इसका आगे का स्टेप करेंगे। अब जब आधा घंटा गुजर चुका है तो मैंने यहाँ पे एक प्रेशर कुकर ले लिया है जिसके अंदर हम इस मैरिनेट किए हुए mutton को डाल देंगे। और यहाँ पे अभी चूल्हे की आंच को मैंने खोला नहीं है। अब इस स्टेज के ऊपर ना हम क्या करेंगे, इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो तकरीबन हम इसके अंदर शामिल करेंगे डेढ़ से दो कप के करीब पानी। तो mutton को गलाने के लिए मैं इसके अंदर पानी शामिल कर रही हूँ। अब पानी डाल के हल्का सा मिक्स करेंगे और इसको कवर करके पकाएंगे तकरीबन आठ से दस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे। तो ये टोटली डिपेंड करता है कि mutton आपका कितना टाइम लेगा गलने में। तो मेरा mutton जो है वो दस मिनट में गल जाता है, तो मैंने इसको कर दिया है कवर दस मिनट के लिए। अब तकरीबन आठ से दस मिनट गुजर चुके हैं तो चेक कर लेते हैं। प्रेशर को रिलीज़ कर लेंगे और लिड को खोल देंगे। तो यहाँ पे देखें mutton हमारा गल चुका है। इस स्टेज के ऊपर इसको साइड में कर देते हैं। आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। नेक्स्ट स्टेप में हम बघार तैयार करेंगे Pulao का।
Pulao का बघार तैयार करने के लिए खुला पॉट ले लेंगे जिसमें हम आधा कप तेल डालेंगे। तो आप चाहें तो इसके अंदर थोड़ा सा घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ये तेल स्लाइटली हमारा गर्म हो चुका है तो इसमें हम डालेंगे एक कप प्याज, जो कि एक बड़े साइज़ की मैंने प्याज ले ली थी जिसको मैंने स्लाइसेस में कट कर लिया था। इसको डाल के हमने स्लाइटली ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो आधी हम निकाल लेंगे, आधी हम फ्राई करके रहने देंगे इसमें। अब दूसरी तरफ मैंने यहाँ पे 750 ग्राम मतलब कि तीन पाव बासमती चावल ले लिए थे, जिसको मैंने वॉश करने के बाद भिगो दिया था 30 मिनट के लिए। तो ये चावल हमारे भीग चुके हैं। अब यहाँ पे चेक कर लेते हैं हम अपनी प्याज। तो यहाँ पे देखें स्लाइटली गोल्डन हो चुकी है हमारी प्याज। तो इस स्टेज के ऊपर आधी हम प्याज को फ्राई करने के बाद निकाल लेंगे और आधी को हम रहने देंगे इसी के अंदर। अब ये जो प्याज हमारी है इसके अंदर हम इस तैयार किए हुए mutton को डाल देंगे और इसको डालने के बाद हम फ्लेम को मीडियम टू हाई कर देंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पे हमने इसको भूनना है। अब इस स्टेज के ऊपर हम कुछ आगे के इंग्रेडिएंट्स इसमें ऐड करेंगे। अब इस Pulao के अंदर हम शामिल करेंगे आलू बुखारे, जो कि जाएंगे तकरीबन चार से पाँच अदद, क्योंकि ये बावर्ची स्टाइल में देगी Pulao है। तो इसके अंदर हम डालेंगे मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर स्लाइसेस कट में, और इसमें हम डाल देंगे दो अदद चिकन क्यूब्स। बाज़ार वाले अजीनोमोटो का इस्तेमाल करते हैं, मैंने इसमें दो चिकन क्यूब्स डाले हैं। अब इसके अंदर तीन से चार अदद हरी मिर्ची शामिल कर देंगे, मुट्ठी भर पुदीना, मुट्ठी भर हरा धनिया, और इसको डाल के अच्छी तरीके से भून लेंगे। तो देखें गोश्त हमारा भुन चुका है। इस स्टेज के ऊपर हम इसमें शामिल कर देंगे चावलों को। और चावल मैंने 750 ग्राम मतलब कि तीन पाव लिए थे और कप में मैंने तकरीबन दिए थे साढ़े तीन कप। तो यहाँ पे मैं उस हिसाब से ही पानी शामिल करी हूँ। तो जितना आपका कप का नाप होगा चावलों को तो डबल पानी जाएगा। तो यहाँ पे मैंने पानी शामिल कर दिया है डबल। तो सपोज़ अगर आप दो कप चावल लेते हैं तो चार कप पानी इसमें शामिल करते हैं। अब यहाँ पे मिक्स कर लेने के बाद इसको कर देते हैं cover. Medium to high flame पे पकाएंगे हम चावलों को जब तक कि पानी इसका खुश्क नहीं हो जाता। तो देखें चावलों को पकते हुए तकरीबन आठ से दस मिनट गुजर चुके हैं मीडियम टू हाई फ्लेम पे। थोड़े से बबल्स बबल्स अभी दिख रहे हैं। अब इस स्टेज के ऊपर उठाई हुई जो हमारी प्याज थी उसको डाल देंगे हम इसके अंदर और इसको हम दम पे लगा देंगे तकरीबन दस से बारह मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे। तो कर देते हैं इसको एल्युमिनियम फॉइल के साथ कवर और चेक करेंगे तकरीबन दस से बारह मिनट के बाद। तो यहाँ पे चावलों को दम पे रखे हुए तकरीबन दस से बारह मिनट गुजर चुके हैं, तो चेक कर लेंगे। तो सिक्योरली हम इसको खोलेंगे और यहाँ पे देखें ज़बरदस्ती हमारी खुशबुओं के साथ मज़ेदार सा Pulao बन के तैयार है। इसको मैंने देखें बीच में से बिल्कुल भी नहीं हिलाया है, एकदम दाना दाना एकदम लंबा अगर आप बनाना चाहते हैं तो बिल्कुल इसी तरह से आप देगी Pulao को बनाइएगा। आप देख सकते हैं खुश शक्ल हमारा मज़ेदार सा देगी mutton yakhni Pulao बन के तैयार हुआ है bagair yakhni के। तो यहाँ पे देखें मैंने इसको कर लिया है मिक्स, बस इसको हम डिश आउट कर लेते हैं। तो ये थी मेरी आज की रेसिपी bagair yakhni के yakhni mutton Pulao ki recipe. ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को और फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो उसको थम्स अप दीजिएगा और मज़ीद रेसिपीज़ जानने के लिए मेरे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। नेक्स्ट रेसिपी वीडियो तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।